और देखिए, जब इंसान का ये होता है ना, जब पाप का घड़ा भरने लगता है तो उसे भगवान याद आते हैं। मैं आपको एक मजेदार बात बताता हूं आज की दिल्ली की। आज Arvind Kejriwal ने एक ट्रेन रवाना की है तीर्थ यात्रियों की, बहुत बड़ी, जो वो हर साल भेजते रहते हैं, कुछ कुछ महीनों के बाद भेजते हैं कि तीर्थ यात्रियों को रवाना करते हैं। आज भी 800-900 लोगों को, क्योंकि उनकी एक वो है कि वो फ्री तीर्थ यात्रा का एक उनका प्रोजेक्ट है। जैसे कि दिल्ली में जितनी भी फ्रीबीज हैं, ये भी वन ऑफ देम, उनमें से एक है। वो हर दूसरे तीसरे महीने में एक ट्रेन भेजते हैं और लोगों को जो है वो तीर्थ यात्रा पर भेजते हैं। बहुत सारे उसमें ज़्यादातर उनके वोटर्स, उनके कार्यकर्ता, ये सब लोग होते हैं। तो Arvind Kejriwal जो है वो एक तरीके से अब लीपापोती की पोजीशन में है। और जिस सो कॉल्ड इंडी अलायंस के टूटने की बात हम पंजाब के लिए डिस्कस कर रहे हैं, देखिए अभी ये ये तय था कि अभी तो इंडी अलायंस में इस मुद्दे को लेके कोई समझौता हुआ ही नहीं। ये टूटेगा तो जब जब ये बात बनी हो। केवल किस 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 मुद्दे किस मुद्दे पे हम कह रहे थे कि ये इंडिया अलायंस में इनकी जो है गठबंधन हो गई है, केवल वो जो अध्यादेश वाला मुद्दा था उस पर समर्थन के लिए केजरीवाल दबाव बना रहे थे और वो कांग्रेस को झुकाना चाहते थे और कांग्रेस को झुकाने में वो सफल रहे थे।
<laughs>
और आप जानते हैं कि राहुल गांधी एक नॉन पॉलिटिकल आदमी है, कभी भी कोई पॉलिटिकल डिसीजन उन्होंने बढ़िया तो लिया नहीं है। उनकी पार्टी के लोगों ने यह कहा था कि असम में बदरुद्दीन अजमल की पार्टी के साथ समझौता मत करो, हमें नुकसान है, हमें हिंदू वोट दे रहे हैं, आप तो जानते हैं इस बारे में।
हम्म।
लेकिन राहुल गांधी ने कहा कि नहीं, हमें तो सिर्फ मुसलमानों के ही वोट चाहिए, बाकी के चाहिए ही नहीं।
हम्म।
वहां मुस्लिम लीग से कराया केरल में, वहां वो पश्चिम बंगाल में फुरफुरा वाले जो पीर ज्यादा थे अब्बास सिद्दीकी, उसकी पार्टी से करा दिया। वहां बदरुद्दीन अजमल, बदरुद्दीन अजमल के तो तेरह से सोलह हो गए विधायक, ये तो वहीं के वहीं रह गए। और देखिए वो जो इनकी महिला मोर्चे की, वो युवा मोर्चे की जो अध्यक्ष हुआ करती थी सुष्मिता देव, वो पार्टी छोड़ के इसी वजह, इसी मुद्दे पे गई थी।
हम्म।
उन्होंने कहा था कि हमने यहाँ बढ़िया तैयारी कर ली है और हम यहाँ पे सरकार बनाएंगे। लेकिन राहुल गांधी जो है वो, जो उनके आंख नाक कान है, वो अपने दिमाग से काम नहीं करते, जो दूसरे लोग जो उन्हें बताते हैं, जैसे कि जयराम रमेश हैं। जयराम रमेश की यूपीए सरकार के समय दो कौड़ी की हैसियत नहीं थी, कोई नहीं पूछता था जयराम रमेश को। आज वो सबसे खास हो गए हैं।
तो उन्होंने कहा कि मैं तो गौरव गोगोई की सुनूँगा, मैं सुष्मिता देव की नहीं सुनूँगा। और सुष्मिता देव चली गई टीएमसी में, वहां राज्यसभा की सांसद बन गई जाके। तो राहुल गांधी जो है राजनीति करना तो बिल्कुल नहीं जानते। अब आप बताइए कि कल वो दिल्ली में कीर्ति नगर में वो बढ़ई बढ़इयों के साथ थे, उसमें वो कील ठोक रहे हैं, रंदा लगा रहे हैं। इससे इससे आप ये बताइए कि किस किस वर्ग को प्रभावित करना चाहते हैं, इससे वो क्या दिखाना चाहते हैं। और अब लोग उनकी इन हरकतों को समझने लगे हैं कि वो बार-बार फोटो अपॉर्चुनिटी के लिए जाते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे कि उनके यहाँ वो माइक लगा रहता है एक, वो जो आप लोग भी लगा LIVE के समय लगाते हैं, वो चौकोर वाला, वो छोटा सा माइक रोड का, वो लगा रहता है हमेशा।
हम्म, हम्म।
तो वो सब लोग समझने लगे कि, कि ये सब एक नाटक है कि लालू के घर जो मटन खाने के लिए गए वो भी एक नाटक है, वो सब मीडिया अटेंशन के लिए वो सब चीजें कर रहे हैं। तो राहुल गांधी को झुकाकर Arvind Kejriwal ने ये साबित कर दिया था कि अगर कोई भी डील भविष्य में होगी पंजाब में और दिल्ली में तो साहब हमारी शर्तों पे होगी, हम कांग्रेस की नहीं मानेंगे। और आप यकीन मानिए कि अजय माकन पार्लियामेंट के पिछले सेशन से पहले, मानसून सेशन से पहले जबरदस्त वोकल थे, ये रोज उनके बयान आ रहे थे, रोज वो ट्वीट कर रहे थे। उसके बाद से अजय माकन ने एक ट्वीट नहीं किया है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है, मीडिया के सामने आना ही बंद कर दिया है कि साहब जब ठीक है, जब तुम हमारी सुननी ही नहीं है, जो करना है आप करो। तो ये तो अलायंस कहीं बना ही नहीं था। दूसरी ओर दिल्ली में कांग्रेस इसके विरोध में ज्यादा मुखर थी, लेकिन दिल्ली में सॉरी कांग्रेस ज्यादा मुखर थी विरोध में, लेकिन वहां पे आम आदमी पार्टी वाले ज्यादा मुखर हैं पंजाब में। उनका मानना है कि अगर हम कांग्रेस के साथ समझौता करेंगे तो इस बार हम तो तेरह की तेरह सीटें जीतने की पोजीशन में है, अभी जालंधर का बाईपोल भी जीत लिया है हमने। तो उनका यह मानना है कि इस बार हमारे यहाँ बेटर चांसेस हैं, हम तेरह में से आठ या दस सीटें जीत सकते हैं, लोकसभा में हमारे सांसदों की संख्या बढ़ सकती है, अभी तो एक ही है। तो वो बिल्कुल भी समझौता करने के लिए तैयार नहीं है। और दूसरी ओर जो आपने बात कही भगवंत मान वाली, भगवंत मान अब राघव चड्ढा ने तो शादी कर ली, वो तो हनीमून वगैरह में चले गए राघव चड्ढा।
<laughs>
तो अब भगवंत मान कम से कम अगले एक दो महीना अपनी मर्जी चलाने वाले हैं, ये तय है। और देखिए एक भगवंत मान के बारे में जो लोकल पंजाब के लोगों का मानना है कि भगवंत मान Arvind Kejriwal की उस नीति का, उस स्टैंड का भी सपोर्ट नहीं करते जिसमें वो खालिस्तानियों को सपोर्ट करने की बात करते हैं। भगवंत मान बेसिकली खालिस्तानियों का खिलाफ है।
और उसका मानना है कि ये पंजाब जो है मिलिटेंसी की तरफ अगर जाता है फिर से तो सभी का नुकसान है, पंजाबों का, पंजाबियों का, पंजाबियत का, सिखों का, सबका नुकसान है इसमें। तो इस इस बात को भी लेकर दोनों में मतभेद रहते हैं। लेकिन Arvind Kejriwal ने अपना वहां पे चिंटू सेट किया हुआ था राघव चड्ढा को, और अभी तक तो कुछ महीने पहले तक तो ये था कि सुपर सीएम वही है, सारे अधिकारियों के, डीजीपी के जो भी तबादले थे, सारी लिस्टें जो है वो राघव चड्ढा के पास पहले जाती थी, वो केजरीवाल से बात करते थे, फिर भगवंत मान वो कहा जाता था। तो एक होता है ना कि इंसान का कभी ना कभी जमीर जागता है, तो कुछ इस तरह की बातें भी सुनने में आ रही हैं कि अब Arvind Kejriwal की वो सुन नहीं रहे हैं। अलबत्ता वैसे जो ये वाला मामला है खैरा वाला, तो पुराना मामला है, और खैरा आप जानते हैं कि आम आदमी पार्टी में भी रह चुके हैं, विधायक भी रहे हैं उनसे, और एक दो साल में ही इनकी Arvind Kejriwal से खटपट हो गई थी, और 2017 में शायद ये विधायक बने थे और 2018 में इन्होंने पार्टी छोड़ ली थी, 19 में लोकसभा चुनाव से पहले इन्होंने ये ज्वाइन कर ली थी। ये लोकसभा का चुनाव भी लड़े थे हरसिमरत कौर के सामने, अपनी पार्टी बना ली थी इन्होंने। तो खैरा वाला जो मामला है ये इतना बड़ा नहीं है, लेकिन इसको चूंकि देखिए खैरा को लेकर अभी कांग्रेस में भी कोई बड़ा सपोर्ट नहीं सामने आया है। कल जब मीडिया वालों ने इसके बारे में मल्लिकार्जुन खड़गे से पूछा तो मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि अच्छा ऐसा हुआ है, मुझे पता नहीं है, मैं इसमें देखता हूं। राहुल गांधी वगैरह ने मुझे पता नहीं कोई ट्वीट वगैरह इसे लेके किया है कि नहीं। एक दो छोटे मोटे नेताओं के बयान आए हैं, सुप्रिया श्रीनेत वगैरह, इनका तो काम है ढोल बजाना गाना, इनका तो रोज का यही काम है। तो इस इस यहाँ पे गठबंधन दरअसल बन, बनने के कहीं चांस अब तक बने ही नहीं थे, तो ये टूटने का तो सवाल ही नहीं उठता। जी, पिछले वीडियो में हमारी इस बात पे चर्चा हुई थी और मैंने आपसे एक बात भी बताई थी कि अगर ये केरल में समझौता करते हैं दोनों तो वहां BJP नंबर टू की पार्टी हो जाएगी। आपको याद है?
जी हाँ।
ये बात हमारी पिछली बार भी हुई थी कि अगर ये समझौता करेंगे कि साहब बीस में से दस तुम लड़ लो, दस हम लड़ ले, तो वहां BJP ऑटोमेटिकली नंबर दो पे पहुंच जाएगी।
हाँ।
तो और वहां पे कम्युनिस्ट पीछे हटेंगे नहीं, वो अपनी पूरी की पूरी सीटें लड़ेंगे, वहां पे स्थिति यही होगी। और देखिए ममता बनर्जी जो है पश्चिम बंगाल में, उन्हें पता है कि ये दोनों एक साथ रहें तब कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तब भी मुझे ही BJP से लड़ना है। ममता बनर्जी को पता है कि अगर ये दोनों एक साथ लड़ेंगे भी तो भी मेरे सामने BJP ही खड़ी होगी, वहां इनकी कोई वजूद है नहीं। तो गठबंधन कायदे से जो इंडी अलायंस है, अगर इस इंडी अलायंस में से दिल्ली और पंजाब को आप हटा दें तो फिर ये UPA-3 बन जाता है, उसके अलावा बचता ही नहीं कुछ भी इसमें, कोई नया समीकरण नहीं है इसमें। आपने बिल्कुल सही कहा कि महाराष्ट्र, बिहार, तमिलनाडु सब पहले वाली तो स्थिति है, उसमें तो कोई चेंज है नहीं। पहले भी इनके साथ थे वो, इनके अब भी इनके साथ है, तो कोई नया नया नई चीज तो ऑफरिंग में इसमें अभी आ ही नहीं रही है इंडिया अलायंस में सामने। आप देखिए, एक मैं उदाहरण देता हूं, बिधूड़ी वाला और दानिश अली वाला जो मामला हुआ है।
जी।
दानिश अली को बिधूड़ी ने जमकर गालियां दी, खूब कहा, मिलने के लिए कौन जा रहा है उससे, घर पे उसके भागा हुआ राहुल गांधी।
नहीं, नहीं, दानिश अली गया राहुल गांधी के यहाँ।
अखिलेश यादव क्यों नहीं? नहीं नहीं नहीं, राहुल राहुल गांधी दानिश अली के घर पर गए थे, उसी रात गए थे, उससे नेक्स्ट रात में ही गए थे।
हाँ, नहीं, नहीं, राहुल गांधी गया दानिश। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट। हाँ, करेक्ट।
और जाना किसे चाहिए था?
करेक्ट।
अगर आप इंडिया अलायंस का हिस्सा हैं तो समाजवादी पार्टी का कोई नेता जाता, या फिर अखिलेश यादव जो उसे जाते, या जयंत चौधरी जाते, ये लोग जाते उनसे मिलने के लिए। राहुल गांधी क्यों जा रहे हैं? राहुल गांधी हर वो काम कर रहे हैं जो इंडिया अलायंस में उनकी स्थिति को लगातार, जिसे कहते हैं ना कि प्रासंगिकता उनकी बनी रहे, उनका वजूद बना रहे, ऐसा कोई भी काम ना हो जाए कि जिसमें कांग्रेस की से ना हो। तो इसलिए राहुल गांधी भागे भागे उनके घर चले गए। बाद में संजय सिंह वगैरह ये लोग गए, इनके तो कोई यूपी में कोई मतलब है ही नहीं इन लोगों का। और दानिश अली ये कह रहा है कि मुझे तो मुझे कांग्रेस में नहीं जाना है। अभी खबरें चल रही हैं दो दिन से कि कांग्रेस ने ऑफर कर दिया है कि भाई तुम हमारी तरफ से लड़ लो। दानिश अली का यह कहना है कि मैं तो कांग्रेस की तरफ से लड़ के तो मुझे 2000 वोट नहीं मिलेंगे, मैं कांग्रेस से क्यों लड़ूंगा। वो बात कर रहा है सीधा अखिलेश यादव से। दानिश अली को टिकट चाहिए इस बार अमरोहा से। देखिए अमरो, अमरोहा की सीट मुस्लिम सीट है, और वो ये चाहता है कि इस बार इंडिया अलायंस का हिस्सा मायावती है नहीं, कि अगर मायावती ने मेरे सामने मुस्लिम कैंडिडेट उतारा तो स्थिति देख लीजिए आप क्या हो जाएगी। कांग्रेस के टिकट पर लड़कर तो जीत ही नहीं सकता, अखिलेश यादव के टिकट पर तो फिर भी चल मुसलमान मान लेंगे कि साहब ठीक है, दानिश अली जो है मुस्लिम कैंडिडेट है और गठबंधन के बैनर पे आया है। कांग्रेस तो उन्हें कुछ दे ही नहीं सकती, और कांग्रेस के हिस्से में वो सीट जानी नहीं है। बसपा इंडिया अलायंस का पार्ट नहीं है तो बसपा रहने का, बसपा में रहने का उसका कोई मतलब नहीं है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि राहुल गांधी सारे वो काम करते हैं जिससे इनके इंडी अलायंस के जो साथी हैं वो असहज हों। आप याद कीजिए सावरकर को लेकर जब शुरू शुरू में बड़ा बोल रहे थे राहुल गांधी, शरद पवार ने क्या कह दिया था कि भाई ये शिवसेना वाले सब भाग जाएंगे, शिवसेना तो सावरकर की राजनीति करके यहां तक पहुंची है। उसके बाद से राहुल गांधी सावरकर बोलना बंद कर दिया उन्होंने, कहां बोल रहे हैं वो। लेकिन समस्या ये है कि जिन states की हम बात कर रहे हैं, चाहे बिहार की कर रहे हों या फिर उत्तर प्रदेश की कर रहे हों, यहाँ राहुल गांधी पर इस तरह का दबाव बनाने वाला कोई नेता है नहीं। लालू जी के अलावा किसी नेता को वो कुछ मानते नहीं है। लालू एक हैं जो उनके लठैत हैं उनके परिवार के, कि वो उन्होंने अपना लठैत बनाया हुआ है कि मौका पड़ने पे वो हमारे समर्थन में खड़े हो जाएंगे। अगर कोई विवाद होता है कि साहब पीएम फेस किसे बनाया जाए, फलां ढिमकाना जो भी चीज होगी, तो उस समय एक जिसे कहते हैं ना एक वो चाल चलने के लिए जो अपना बंदा सेट है, गोटी सेट है, वो लालू यादव के माध्यम से राहुल गांधी ने और सोनिया गांधी ने सेट की हुई है। तो ये तो इस तरह की रणनीति पे चल रहे हैं। ये तो अपने जितने भी इनके साथी दल हैं उन सबको ये ऐसे है जिस स्थिति में डाल रहे हैं। और Arvind Kejriwal इनसे कम नहीं है। Arvind Kejriwal इन्हें इतना तो तय है कि आम आदमी पार्टी पंजाब में और दिल्ली में कांग्रेस को आ, साफ करने में पीछे नहीं हटेगी।
अन्नामलई का आपने जिक्र किया, मैंने वीडियो भी बनाया था इस मुद्दे पे, और उसमें जब मैंने इनके बारे में इनपुट्स निकाले तो बताया जाता है कि अभी मार्च अप्रैल महीने में कोई एक बैठक हुई थी BJP की, वहां पे अन्नामलई ने उसमें साफ ये कह दिया था कि अगर इस ए आई ए डी एम के से आप गठबंधन नहीं तोड़ते हैं तो मैं ये रखा मेरा इस्तीफा। अन्नामलई ने ये कह दिया था। यहां तक की खबरें हैं, वहां पे डेक्कन हेराल्ड वगैरह ने ये खबरें छापी हैं कि अन्नामलई ने साफ साफ तौर पर यह कह दिया था कि मैं इस्तीफा दे दूंगा अगर इनसे आपने समझौता नहीं तोड़ा। और अन्नामलई का कोई बयान नहीं आया उसके बाद। उन्होंने कहा कि ठीक है गठबंधन टूट गया, पार्टी हाईकमान देखेगा। अब सुनने में आया है कि वो निर्मला सीतारमन को भेजा जा रहा है वहां पे कि आप जाके बताइए कि क्यों टूटा है गठबंधन हाईकमान, तो जो जिसे कहते हैं थोड़ा सा लीपा पोती वाला। और ए आई ए डी एम के नेता के बताते हैं कि दिल्ली में पीयूष गोयल से मिले हैं अभी दो दिन पहले, उन्होंने कहा है कि भाई हमें कोई दिक्कत नहीं है, अन्नामलई से भी हमें कोई दिक्कत नहीं है, और जब चुनाव का समय आएगा हम उस समय गठबंधन कर लेंगे, अभी फिलहाल हमें जो है तोड़ लेने दो। ये ये बातें समझ में ये सामने आई है। और मध्य प्रदेश से आपने बात शुरू की थी, मध्य प्रदेश में कई और चीजें भी की हैं BJP ने। अभी मैं आज एक स्टोरी पढ़ रहा था, पता नहीं कहाँ किसी उस पे वेबसाइट पे चल रही थी वो खबर, उसने ये बताया कि इस बार BJP ने जो टिकट डिक्लेयर किए हैं इनमें तो एक वो पिछहत्तर साल के भी हैं, कोई वो क्या नाम बोल रहा हूं उनका, रामचरण क्या नाम है, पिछहत्तर साल वालों को भी टिकट दिया है, बहत्तर तिहत्तर साल वालों को भी टिकट दिया है। वो जो फॉर्मूला है ना पिछहत्तर वाला, उन्होंने कहा है कि कैंडिडेट विनिंग होना चाहिए और कम से कम से कम आठ दस हजार वोट से जीतने की क्षमता होनी चाहिए कम से कम, ऐसे कैंडिडेट्स को मैदान में उतारा जा रहा है। तो वहां जो उन्हें लग रहा था कि साहब एंटी इनकम्बेंसी है, बाकी सब चीजें हैं, उसे कवर अप करने के लिए BJP ने दूसरे फॉर्मूले अपनाए हैं। और देखिए मैं तो आपसे एक सवाल और भी आपसे भी पूछने वाला था, क्योंकि आप राजस्थान में गढ़ में बैठे हुए हैं वहां बिल्कुल। अभी अमित शाह ने बताया जाता है कि ये कह दिया है कि जो सी और डी कैटेगरी की सीटें हैं उसमें 33% महिलाओं को टिकट देंगे। ये खबर कहां तक पक्की है, आप इस बारे में बताइए। सही है, आपको जानकारी है, सही बात है।
जी।
और टोंक वाले में दरअसल ये भी है कि एक तो गुज्जर फैक्टर है और रमेश बिधूड़ी गुज्जर नेता है, और दूसरा आजकल वो मुस्लिम वाला मामला, दानिश वाला जो कहा सुना है, उनका मानना है कि इससे ध्रुवीकरण भी होगा अगर इसका कोई फायदा उठा सके वहां पे भाजपा तो। ये तो मुझे पता नहीं कि अभी वहां पे ग्राउंड लेवल पे क्या चीजें चल रही हैं, लेकिन आपने सही कहा कि ये जो अभी मीटिंग हुई है, मुझे लगता है कि जो नड्डा और वहां पे होके आए हैं, हालांकि कहा तो ये जा रहा है कि इसमें टिकटों पे बातचीत नहीं हुई है, तो फिलहाल वसुंधरा को तो वैसे भी मुझे लगता है कि चिंता बेटे की ज्यादा होगी अगले साल। वो इस तरह का कोई कदम नहीं उठाना चाहेंगे कि पता लगा कि वो मेनका और वरुण ना बन जाए कहीं यहाँ के, कहीं ऐसा मामला हो जाए। तो मुझे लगता है कि वो ज्यादा इसके लिए वरीड होंगे कि बेटे का जो फ्यूचर है वो कम से कम अगली बार टिकट विकेट वो पक्का रहे, जहां तक मुझे लग रहा है। और देखते हैं इसमें क्या होता है। वैसे तो मैंने देखा सोशल मीडिया पे कुछ लोगों ने राजस्थान की वो टिकट भी डिक्लेयर कर दी है कि साहब BJP ने यहाँ यहाँ से इन लोगों के नाम, हाँ मैं देख रहा था कटिंग चल रही थी, वो शायद भास्कर या किसी अखबार की कटिंग थी, उसमें बाकायदा छाप दिया है उसने तालिका बना के कि इस सीट पे इसको टिकट मिल रहा है, इस पे इसको टिकट मिल रहा है। तो आपने देखी है वो नहीं? तो नहीं नहीं, तो भाजपा में ये पहले से ही नहीं है। मैंने यूपी में, दिल्ली में हमने चुनाव कवर किए हैं, इनमें तो जिस दिन टिकट डिक्लेयर होते हैं उस दिन लिस्ट चिपकती है रात को, उस समय चिपकती थी, अब तो सोशल मीडिया पे जारी होने लगी, लिस्ट चिपकाई जाती थी। कई कैंडिडेट्स को तो टिकट डिक्लेयर होने पे पता लगता था कि मेरा नाम है लिस्ट में, मुझे तो वो टिकट की लाइन में भी नहीं है और उसका नाम आ गया। ऐसे ऐसे नाम मैंने देखे हैं जो पार्टियों के लीडर्स हैं। अभी जैसे कि हाल ही में कई मध्य प्रदेश में कई नाम ऐसे आए हैं जिनके बारे में उन्हें उम्मीद भी नहीं थी कि हमारा नाम आएगा। लेकिन सर जी, तो जहां पे भी मैं बता रहा हूं आपको कि जहां पे भी मौका मिलेगा का कांग्रेस को काट देंगे, तो इनका तो यही टारगेट है। और ये बात रियलाइज कर चुके हैं कि जो कांग्रेस का जहां पे भी ये जा रहे हैं ये कांग्रेस का विकल्प बन रहे हैं, भाजपा का विकल्प नहीं है ये, उन, उनका ऑप्शन नहीं है ये। तो ये तो कोशिश सभी जगह छोटे छोटे पॉकेट्स में ही चाहिए, जैसे कि गुजरात में इन्होंने अच्छी खासी एंट्री मारी और मध्य प्रदेश में कोशिश कर रहे हैं, राजस्थान में भी बता रहे हैं कुछ जगह कोशिश कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ में भी कोशिश कर रहे हैं, कोशिश तो सब जगह कर ही रहे हैं, लेकिन नुकसान अल्टीमेटली ये कांग्रेस का ही कर रहे हैं। और मुझे लग रहा है कि अब जो फिलहाल सीन बना है, ये जो खैरा वाला मामला हुआ है, इसके बाद मुझे लग नहीं रहा कि कांग्रेस में इसका विरोध होगा और कांग्रेस को बड़े लेवल पर, देखिए अगर खैरा का मामला वैसा ही होता लोकल लेवल का तो अलग बात थी। वहां पे जो इनके प्रताप सिंह बाजवा हैं, जो इनके लीडर ऑफ अपोजिशन है पंजाब में, वो तो गांधी फैमिली के बिल्कुल खासम खास हैं। कैप्टन की मर्जी के खिलाफ उन्हें लाए थे ये लोग, कैप्टन उन्हें पसंद नहीं करते थे बिल्कुल भी, तो वो भी इसका विरोध कर रहे हैं खुल के। उन्होंने कहा है कि मैं राहुल गांधी और इन सबसे हम मिलेंगे और हम बिल्कुल भी आम आदमी पार्टी से गठबंधन यहाँ किसी भी तरह से होने नहीं देंगे पंजाब में। तो पंजाब में तो मान लीजिए आपके खत्म हो चुकी है कहानी, बनेगी नहीं बात बिल्कुल। नहीं नहीं कुछ नहीं है सर, खड़गे जी वड़गे जी की कुछ नहीं चल रही है। तो अब कल का जो स्टेटमेंट स्टेटमेंट था, जब मीडिया वालों ने वो खैरा वाला मामला हुआ तो उसके बाद एकदम से आ, मीडिया वाले पहुंचे थे खड़गे जी का स्टेटमेंट उस पर लेने के लिए, तो खड़गे जी तो इससे अनभिज्ञ थे, उन्हें यह भी नहीं पता था कि पंजाब में हो क्या रहा है। तो खड़गे जी की तो कुछ नहीं है, उनके तो नाक कान दूसरे ही हैं, और जब गांधी परिवार कुछ बोलता है तो वो उसी को, उसी लाइन को फॉलो करने की कोशिश करते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। बीच में कुछ लोगों ने चर्चा ये चला दी थी कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी शरद पवार से ये बात चला रहे हैं कि साहब हम अगर पीएम फेस की बात होगी तो हमारी तरफ से राहुल गांधी नहीं खड़गे जी पीएम फेस होंगे। यहां तक की खबरें चला दी गई थी, लोगों ने यहां तक कहना शुरू कर दिया था, लेकिन अब दम है नहीं, कोई मानेगा नहीं इस बात को। और खड़गे जी का जो है बस ये अंतिम समय है राजनीति में, और कुछ है नहीं उनके पास, बचा नहीं है। चुनाव हार चुके हैं लोकसभा का, इस बार पता नहीं चुनाव लड़ेंगे या नहीं। बेटे को मंत्री बनवा ही दिया इन्होंने वहां पे, तो वो तो रिटायरमेंट प्लान है उनका, तो वो कांग्रेस के मार्गदर्शक मंडल में चले गए वो।
उत्तर प्रदेश का तो मैंने बता ही दिया आपको। उत्तर प्रदेश में तो कोई सुनने वाला इनकी है नहीं, वहां पे तो जो अखिलेश यादव चाहेंगे वही होगा। और देखिए इंडी अलायंस में दो तीन लोग ऐसे हैं जिन्होंने आपस में एक अंडरस्टैंडिंग बना ली है, ममता, अखिलेश और Arvind Kejriwal. ये लोग ऐसे हैं, इन्होंने आपस में अंडरस्टैंडिंग बना ली है। ये जानते हैं कि इनके राज्यों में पत्ते इनके हाथ में हैं, तो इनका ये तो अपनी मनमर्जी कराएंगे। और उत्तर प्रदेश में आप तो जानते हैं, उत्तर प्रदेश से तो आप संबंध रखते हैं कि उत्तर प्रदेश में तो कांग्रेस तो अब ए, सबसे निचले स्तर पर है इस समय, कुछ कुछ उनके पास है नहीं कहीं भी। और पिछले वीडियो में भी हमने ये चर्चा की थी कि इस बार तो रायबरेली भी सीट जाती हुई नजर आ रही है, या तो सोनिया जी शायद चुनाव नहीं लड़ेंगे, चर्चाएं ये हैं कि वो कर्नाटक से राज्यसभा में जा रही हैं, क्योंकि जो दस जनपद वाला जो उनका घर है वो बचाना है। अगर आप पार्लियामेंट में नहीं रहेंगे तो वो घर खाली करना पड़ेगा। वो कितने सालों से रह रही है, पच्चीस साल से ज्यादा समय से रह रही है वहां पर। तो उनके उनके लिए प्लानिंग ये बन रही है कि रायबरेली के बजाय अभी तीन सीटें राज्यसभा की खाली होने वाली हैं कर्नाटक में, मार्च या अप्रैल में, जिस समय चुनाव हो रहे होंगे लोकसभा के उसी समय हो रहे होंगे। तो मुझे लगता है कि मार्च तक स्थिति स्पष्ट हो जाएगी कि सोनिया चुनाव नहीं लड़ेंगी और राज्यसभा में जाएंगी। तो उत्तर प्रदेश में तो अखिलेश वर्सेस BJP होना है और कुछ सीन वहां नजर नहीं आ रहा। मायावती इस बार दस पिछली बार सांसद बन गए थे, अखिलेश के साथ चली गई थी, इस बार मायावती के वो भी जाते हुए नजर आ रहे हैं। और दानिश अली इसका सबसे बड़ा उदाहरण है कि वो सांसद है और भाग रहा है, कह रहा है कि मुझे अखिलेश के साथ मिलकर चुनाव लड़ना है। जयंत चौधरी से टिकट मांग रहा है कि आप आरएलडी के टिकट पे दे दो, क्योंकि अमरोहा में जाट भी अच्छे खासे ही हैं, तो आप मुझे यहाँ से टिकट दे दो अपने, मैं जीत लूंगा इस सीट को। तो वहां तो टोटल जो खेल है वो सारा अखिलेश यादव के इर्द गिर्द है, इंडिया अलायंस का। वहां कांग्रेस का कोई नाम लेवा कुछ है नहीं, कोई सीन बनता हुआ नजर नहीं आ रहा, सीधा BJP और सपा। छत्तीसगढ़ की तो हमने चर्चा की, तेलंगाना की नहीं की हमने। और सही बात भी है, इनका सवाल वाजिब है कि तेलंगाना के बारे में चिंता नहीं है। और मुझे लग रहा है कि नहीं, ये भाजपा के पर्सपेक्टिव से इन्होंने सवाल पूछा है कि भाजपा ने भी आजकल तेलंगाना में एक्टिविटीज बिल्कुल लगभग कम की हुई है और मोदी जी का फोकस अब राजस्थान, मध्य प्रदेश इधर ज़्यादा हो गया है कि वो जहां हंड्रेड परसेंट श्योर हैं उसी को श्योर करना चाहते हैं। अभी तो मुझे पता लगा है कि दो या तीन तारीख में शायद फिर से मोदी जी का उधर कार्यक्रम है चित्तौड़ वगैरह में, वहां पे जा रहे हैं शायद, फिर आ रहे हैं।
तो प्रभारी है तो यहाँ तो ज्यादा आएंगे ही ना
तेलंगाना को लेकर पार्टियां सीरियस नहीं है। हम्म।
भाई, राजस्थान के प्रभारी हैं वो।
<laughs> मेरे ख्याल में आ चुके होंगे आठ दस बार तो पिछले छह सात महीनों की अगर बात करें।
हर महीने ही आ जाते हैं अभी तो।
हम्म।
हाँ।
एक
आरएलडी में कुछ नहीं चल रहा है सब। और आरएलडी के बारे में जो है आपके जो धनखड़ साहब हैं, जगदीप धनखड़, उन्होंने ये कोशिश शुरू की थी कि भाई मैं जाट हूँ तो सारे जाटों को मैं मैनेज कर लूँगा, चाहे वो हरियाणा के हों, चाहे राजस्थान के हों, चाहे यूपी के हों। तो आपको पता ही है कि वो तो आपके राजस्थान में तो कई चक्कर लगाए हैं। अशोक गहलोत तो कह रहे हैं कि ये एक एक दिन में चार चार हेलीकॉप्टर में उड़ रहे हैं वहाँ पे, हमें परेशान कर रहे हैं। <laughs> और यहाँ पर इन्होंने बताया है कि इन्होंने जयंत चौधरी की मुलाकात पीयूष गोयल और अमित शाह से कराई है पिछले पार्लियामेंट सेशन में, जो मानसून सेशन गया उसके दौरान ये चर्चाएँ थी। हालाँकि इस बारे में कोई पुख्ता जानकारी नहीं है, लेकिन ये बताया जाता है कि जगदीप धनखड़ ने ये कोशिश की थी कि जयंत को अपनी तरफ लाया जाए, लेकिन जयंत की स्थिति आजकल राहुल गांधी वाली हो गई है। वो आजकल दिल्ली के जिस सर्कल में बैठते हैं, जिन लोगों के, जिन पत्रकारों के बीच में, या जो पॉलिटिशियंस हैं, जो यहाँ पे लुटियंस वाला जो इलाका है, वो ज्यादातर आजकल वामपंथियों के बड़े करीबी हो गए हैं।
हुँ।
कई उन्होंने अपनी सोशल मीडिया सेल में जो है कई लड़कों को रख लिया है, पक्के कम्युनिस्ट हैं, जेएनयू वगैरह से निकले हुए हैं। अभी एक उन्होंने वो एक किसान ट्रस्ट बनाई हुई है अपनी, उसका अवार्ड दिलवाया था अभी कुछ महीने पहले अजीत अंजुम को कि किसान आंदोलन की आपने बहुत बढ़िया कवरेज की थी, तो उसके लिए उन्हें पुरस्कार दिलवाया था। तो वो राहुल गांधी की तरह ही ये जो है वो आधे वामपंथी हो चुके हैं जयंत चौधरी। तो उनका जो चारों तरफ का जो उनके सलाहकार हैं इस समय, वो ज्यादातर ऐसे ही लोग हैं जो उनसे ये कह रहे हैं कि साहब BJP के साथ मत जाओ, BJP के साथ मत जाओ। दूसरे, BJP उनके सामने एक ही शर्त रखती है कि पार्टी में विलय कर लो। ये अजीत सिंह के समय से ही BJP ने जिद पकड़ ली थी कि अब की बार आपको तब भी लेंगे, आप पार्टी में विलय कर लो, मिल जाओ आप, हमारे सिंबल पे लड़ो।
हुँ। हाँ, है कि कोई इनका कोई भरोसा नहीं है ना।
हाँ हाँ, क्योंकि आपको पता ही है कि 2009 में जब अजीत अजीत सिंह जीते थे, BJP के साथ अलायंस था इनका, पाँच सांसद बने थे आरएलडी का, जो बेस्ट था आज तक का, कभी पाँच सांसद इनके नहीं बने। वो जो अमरोहा वाली बताई थी मैंने, जयंत भी जब भी जीते थे, जयंत पहली और आखिरी बार जीते थे वहाँ से, मथुरा से, उसके बाद दो बार से हेमा मालिनी जीत रही है।
हुँ। वहाँ
आप आपने एक बात बताई थी शेखावत के बारे में, गजेंद्र शेखावत के बारे में, कि जो परिसीमन वहाँ का हुआ था वो ऐसा हो गया था कि इनकी स्थिति वहाँ उन्हें हरा ही नहीं सकता। ये जो बागपत सीट है ये 2009 में ऐसी बनी, इसका जो ग्रामीण क्षेत्र था इसमें आपको आपने सुना होगा मेरठ के पास एक कस्बा है मोदी नगर, जहाँ से गुजरमल मोदी और ये सब लोग, ललित मोदी, ये सब लोग फैमिली है जो मोदीज हैं, इनका बड़ा वहाँ पे शुगर मिल्स हैं, टायर फैक्ट्री है। मोदी नगर एक बड़ा कस्बा है, बहुत बड़ा कस्बा है। तो उसमें बागपत लोकसभा सीट में वो मोदी नगर सेट हो गया 2009 और वो सिटी सिटी बेस्ड है और BJP का गढ़ है पक्का।
अच्छा।
तो उसने ऐसा इनका इक्वेशन बिगाड़ दिया और उसके कुछ गाँव जो हटके वो चले गए उसमें कुछ मुजफ्फरनगर में चले गए थे, सरधना कॉन्स्टिट्यूंसी वो अलग हो गई, और कुछ मेरठ में चले गए।
क्या कैराना में चले गए ना फिर।
हाँ नहीं, कैराना में नहीं गए थे, लेकिन आए मेरठ में और मुजफ्फरनगर कॉन्स्टिट्यूंसी में कुछ उनकी, और कुछ गाजियाबाद में लगा दिए गए थे उसके, उस इलाका जैसे लोनी वगैरह उधर का मिलता हुआ इलाका है जो खेकड़ा वगैरह, वो उसमें लगा दिए गए थे। तो उस उस सीट का परिसीमन ऐसा हो गया कि वहां आरएलडी का कैंडिडेट किसी हालत में जीत ही नहीं सकता। दो चुनाव तो हार चुके हैं, पहले पिताजी हारे थे, फिर इस बार जयंत हार गए थे। तो इसी वजह से उन वो तो राज्यसभा में अगर पहुंच गए हैं तो वो उनके लिए सबसे सेफ है। और मथुरा का तो वो रुख इसीलिए नहीं करते कि मथुरा में उनका कुछ नहीं बनेगा हिसाब किताब, वहां खराब है उनका पूरी तरीके से, वहां नहीं उन्हें कुछ वोट मिलने वाले हैं। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।